अंदभक्त परजाती गोदी मीडिया और भाड़े के दलालों की असली ओकात निकल कर सामने आ गई है इसराइल के समर्थन में तांडव करने वाले तमाम नफरती चिंटू को और किसी ने नहीं खुद नरेंदर मोदी हमारे परधान मंतरी सामने जोर का तफेडा जड़ दिया है हिंदोतों के अजेंडा के चलते मुसल्मानों के उपर अत्ताचार हो रहा है फिलिस्तीन में मुसल्मान रहने वाले हैं उनके उपर इजरायल अटेक कर रहा है नफरत बादों के मन में शान्ती मिल रही है भारते जंता पार्टी के अजेंडे के अनुसार है इसलिए तमा के तथाखतित धरम गुरू और ठेकेदार जितने भी संगठन में बैठे हैं यह लोग यह सारे के सारे अब रोने के लिए जगह देख रहे हैं कि कहां छूपकर हम मगरमच जैसे आशू टपकाएंगे जी हां खुद प्रधान मंतरी निरेंदर मोदी ने फिलिस्तीन के प्रध देता आया है उसका समर्थन करते हुए उसको कंटिन्यू करेगा और जो नीती भारत की रही है फिलिस्तीन के साथ 1967 से उसको होल्ड कर लिया है प्रधान मंतरी सहाब को ट्रिवी टाप की स्क्रीन पर है बाकाइदा जो लोग होस्पिटल में आकर्मन के बाद मारे गए हैं उ अपने सन्विद्राय परतीत की और संतंतर फिलिस्तीन को लेकर भारत की नीती जो हमेशा से रही है जो अटल बिहारी वाजपी खुले मंद से कहते थे वहीं बाते सब्दों में प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने कहने की कोशिस की है कि अर्बो की जमीन को इजरायल जिसके चोड़नी होगी यह अब भारत सरकार का खुद परधान मंतरी नरेंदर मोदी का अपना व्यक्तिगत ब्योरा भी आ गया है एक परधान मंतरी की हैसित से पूरे देश का रुख भी सपस्ट हो गया है जो लोग मुझे अब यह बताए यह तांडों काट रहे थे कि इजरायल के ऊपर तो बहुत बड़ा आतंग की हमला हमास ने कर दिया है यह सारे के सारे सैतानी किताब पढ़ने वाले हैं फिलिस्तीन वाले और मुहमद और मुहमद को जो सैतानी किताब उसको मानने वाले लोगों को धर्की से मिठ ही जाना चाहिए गोधी मीडिया लगातार सिर्ट्टिन के संपरक में उनके उपरे फायार दर्ज हो गई यहां जहां फिलिस्तिन के समर्थर में परदर्षन किए जा रहे थे जब इस युदद के सर्वाथ होई तो उस समय ये तमाम ठेकेदार और नफरती चिंटों ने हामी भरी और बड़े ही गुभारे फुला कर कहा कि ये तो आतंक वाद का समर्थन कर रहे हैं इनकी उपराएं फायार होने चाहिए ये तो अपने सिरफ कॉम के हैं इनको अपने देश से कोई लेना देना नहीं है ये बाकाइदा खुद भारत्य जंता पार्टी के नेताओं ने मंत्री ने मुख्य मंत्री ने कहा कि असुस सुदीन एवेसी जो फिलिस्तीन का समर्थन कर रहा है उसको गाजा पठ्टी चले जाने चाहिए वहां जाकर उसको लड़ाए लड़ने चाहिए नेरेटिव सेट किया पर भी फायार होनी चाहिए क्योंकि उन्होंने फिलिस्तीन का समर्थन कर दिया है एक नेरेटिव पूरी तरह से घढ़ा गया था क्योंकि जिनके उपर अत्याचार हो रहा है जो पीडित है मुशलमान है और हिंदू और मुसलमान की राजनीती से ही सारा का सारा भारत्य जं मर्थर में खड़े हो जाओ गोधी मीडिया कि असलो का दिखाता हूं रूबी का लियाकत गई हुई नहां पर पत्तरकार बनने का चोला होड़ती है और वहां भारते जुन्ता पार्टी का भारत सरकार का एक तरीके से परवक्ता बनकर रिप्रेजेंटेटिव बनकर वहां इंडिया में बैंदे लिए कि व्याटि शौर लाकि इंडिया इस वी आर्विद इसराइल इंडिया को भारत सरकार को यह प्रेटिश और है कि हमें देखी इस तरह कि और गजनाजाशन का साथ नहीं देना है जो यूद में दकेले सुनिए और गावर्मेंट ऑप इंडिया सब्सक्राइब इस वेरी शौर इसराइल और एंडिया और अगानिजिशन आप इंडिया इन ट्राइस तो इंफ्लिक्स वर उन्यू यह थी रूबी का लियाकत इनको किसने अख दे दिया वहां के प्रेस पे जाकर आप वहां पर बाइट देंगे और भार्ट सरकार का वहां इदर थुकेगा तो इजर चाटने के लिए भाग पड़ेंगे इधर मालिक थुकेगा तो इदर चाटने के लिए भागने पड़ेंगे इनकी असल ओकात ही यही होती है, इनकी अपनी कोई बिशाद नहीं होती, इनका अपना कोई स्टेंड नहीं होता, यह भी काउ होते हैं, चाहे वो भरते जंता पर्टी के आइटी साहिल के लोग हो, इनके भाड़े के ट्रॉल हो, तमाम गोधी मीडिया हो, या नफरती ठेकदर मुझे बताईए भाई, इज्राइल, फिलिस्तिन का ये मुद्दा जब सुरुवात में हुआ, तो यतिनर शिंगानन सरफषदी महराज ने, योगी महराज को ये तक बोल दिया था, अगर तो अपने बाप की उलाद है, तो एम्यू में जो फिलिस्तिन के समर्थन में रैले निकाल रहे हैं, उनके उपर एक्षन करके दिखा, ये सब्द बोले थे या नहीं बोले थे, मुझे बताईए, बोले थे न, यतिनर शिंगानन सरफषदी महराज ने, योगी के बाप तक चले गए थे, अब जाओ ना, प्रदाहन मंतरी मोधी के बाप तक, प्रदाहन मंतरी मोधी ने कहा दिया कि हमारी जो नीति हुसका में समर्थन करते हैं, गंडोलेंस दिये हैं, जो लोग मारे गए हैं अटेक में, और जो सहयता फिलिस्तिन को देते हुए भारता अस्दकारा उसको भी कंटिन्यू करने के लिए लिए लिख दिया है, अच्छा लोकात है ताब दुस्मन हैं ये लोग, जिसकी कोई अपनी कोई बिशाद नहीं होती, जो भिक जाता है, वो ही इस देश का असल सबसे बड़ा दुस्मन है, ऐसी पोस्ट पर जो बैठे हुए हैं, सोसल मीडिया पर वीडियो जालते हैं, जिसके उपर समाज में परभाव पड़ता है, चाह मीर बेच कर, तो इस देश के सबसे बड़े गदार आप हैं, और आज के दिन ये जितने भी तथाखति धरम गुरू हैं, ठेकेदार बने बने बदे हैं, नप्रत बाज हैं, बीजे प्याइटी साहिल के ट्रोल्स हैं, भड़े के जन्तू हैं, गोधी मीडिया है, यहीं इस देश की असल देश ध्रोई है, ओकात है, तो मुझे अब बताओ ना, प्रधानमंत्री मोधी खाब ने फिलिस्तिन का समर्थन कर दिया, अब बहुल के दिखाओ कि उनके खिलाब F.I.R. हो, अब उनको आतंकवादी प्रधानमंत्री इंदेदर मोधी को बहुल कर दिखाओ, यतिनर सिंगानन सरस्वती ने तो उसके बाद भी तांडव रचा, योगी जी के बाप तक गए, उसके बाद ठीले ठीक उस बुद्धे परोन ने माफियों भी मांग ली, उसके बाद अपने तमाम भजन मंडली के साथ रक्त से लिखा हुआ पत्तर दिया था पता है, और इ इसलिए परधान मंतरी नेंदर मोदी से और यतिनर सिंगानन सरस्वती महराज ने बाद चिठी लिखरी जाले कि परधान मंतरी को कि देखे मैं यहां पर आना चाहता हूँ, यहां के हिंदू तो हत्यार नहीं उठा रहे है, यह तो लड़नी रहे धरम के लिए, यह ऐसे ही क किस्तिन का संबतन कर दिया है, उकात नहीं है, यार, खीच के थपड़ मारेंगे इनकों, रगड़ देंगे एक मिट में तमाम नानी, नानी, मामा, पापा, भूफा, सब कुछ याद आ जाएगा, एक और महराज हैं, वो क्या नाम है, उनका प्रमहन सरी, आचारी, आधा से, पिठा धेसवर महराज, उन्होंने तो अशों में एक यग कर दिया था इजरायल के पक्समें की इजरायल के लिए, हम समर्थर में खड़े हुए हैं, लड़ने के जरूत प्रिद हम भी जाएंगे, पिंकी भाईयां मैं एलान कर दिया था, गोधी मीडिया पर जितने भी मैं बताता हूँ न, एक टोली होती है, जो हमेशा से सरकार को डिफेंड करने के लिए आ जाती है, वो इजरायल के समर्थर में आ गई थी, पूरी तरह से खुल कर, वो ये नहीं कह रही थी, कि फिलिस्तिन और हमास में फरक करो, वो ये कह रही थी, मुसलमानों को मिटा दो, ये इनकी जमात या तंकवादी है, ये सिद्ध करने में लगी हुई थी, और ज्यादा से ज्यादा कर्मन पर हो रहे थी, तो खुशी मना रहे थे, तमाम लोग मैंने दिखाए भी था, ये चुनिंदा लोग ही है, जो सोचल मीडिया पर भारते जुनता पार्टी ने, पैसे दे देश को भी बेच सकते हैं, ऐसे लोग हैं, और यहीं लोग हम से देश भक्ती का सार्टिफेकेट मांगते हैं, कितनी विचित्तर बाथ हैं, हम सोचल मीडिया पर अपने विचार व्यक्त कर देते हैं, तो इसी तरह हैं कि पाले हुए कुत्ते हमें गाली देने लग जाते है हमें मुसल्मान के परष्थ पाकिस्तान परष्थ देश द्रोही ये तमाम चीजे आइकन हमारे उपर ये चपकाने लगते हैं मैं तो एक तरीके से धन्यवाद करूँगा प्रधानमंदरी निरंदर मोदी जी के चलिए उन्होंने आटलिस्ट कुछ तो कदम उठाया हम सुरुवात में भी इंसानियत के साथ है जब यह मुद्दा सुरू हुआ जब प्रधानमंदरी निरंदर मोदी ने टिविट कर ये तमाम मंडली लगई हुई थी इस्राइल के साथ फिलिस्टिन को मिटाने के लिए उस समय पर भी हमने कहा था कि देखिए मानोता के साथ हैं चाहे हमला इसराइल पर हो चाहे फिलिस्टिन पर हो मासुम लोग नहीं मारे जाने चाहिए हमने भी बद्रा लिया है पाकिस्तान से पाकिस्तान ने हमारे उपर हमला किया था हमने एर स्टैक की थी उनके घर में घुसकर एक तरीके से हमारे जाबाज सिप से एक पाकिस्तान से नफ्रत है और वहां के हमारे देश के दुआरा उनके मासुम लोगों को मारा जाता है तो क्या उसका अप समर्थन कर सकते हैं मासुमों को मारना र्युद्ध के भी नियम होते हैं इंसानीत होती है जमीर होता है याद रखनाची इसी बात को आपकी देश भक्ती इसलिए नहीं दिखाई देनी चाहिए कि आप पूरा जो हमारा दुस्मन है वो एक पर्टिकुल समुदाय से है और उसको आइकन उसके उपर चिपका देना उसको पूरे के तब के कोई पूरे समुदाय कोई देश-धुरी करार देना इसराइल देखे इसराइल तो अब घर में घुषके मारेगा बताएगा फिलिस्तियों को इनकी असल ओकात दिखाएगा इतना पूरा परकरण बनाया तो इनका सुनने वाले लोग जो हैं के साथ जो हैं को समर्थन करते हैं जिन्होंने जिनका माइंड बास करके इन नफ्रत बाजों को गल्या रहे हैं प्रदान मंतरी नेरंदर मोदी का यह ओफिशल ट्वीट आने के बाद की मैंने वहां के प्रदान मंतरी से फोन पर बाचित की रोन को सांतों ना दी है कि हम उनका हर सम्भों साथ दे गए यह असल उकात इनहीं के फॉलोवर्स ने इनको दिखा द है कि आप हमारी तरफ हैं या उस तरफ हैं सब कुछ सपश्ट तोर पर सामने आज जोगा है विकाव लोगों की तस्वीर मुझे मैं सही बात बिल्कुर सपश्ट कहना चाहूंगा उकात उनकी खुद प्रदान मंतरी मोदी ने दिखा दिया उनके फॉलोवर्स नहीं दिखा को अपनी देशभक्ति का सर्टिफिकर नहीं दिया जाता है सोचेगा विचार करिएगा मैं तो अब भी दुनिया के सबसे बड़े लोकतंतर और दुनिया के सबसे पुराने लोकतंतर अमेरिका और भार्त दोनों से यह दर्खवास करना चाहूंगा कि दोनों देशों को एक लोगों को अपने सुविधाएं जोन के उपर हैं उनसे वन्चित रखना मामला यूएंड में चल रहा है लगातर प्रतिकर आ रहे हैं लोग मारे जा रहे हैं वेस्विक स्तर पर बाजार नीचे गर रहा है यह तमाम अच्छे संकेत नहीं है पटाके जलाने से कभी-कभी ब होत हो गया अब नोटंग की बाजी छोड़िए एक मंचपरा ये बादचीत का समधान कीजिए गल्त को गल्त कहने की हिमत रखता ना वही असल इंसान होता है दलाली करने वाले भड़वागिरी करने वाले दोनों तरफ मूह करके दोनों हाथों में लड़ू रखने वाले ल रखने वाला ही सरणिम होता है उसी की सरहना की जाती है और वहीं युगो युगो तक जिन्दा भी रहता है आशा करते हैं कि इस देश के जितने भी राष्ट्र अध्यक्स हैं वो जल से दल इस ममले को सुल जाने की कोशिस करेंगे और आप भी हमला किसी भी तरह किसी भी प कुछ सकता है